हलो अवरिवान वेलकम तो दिस चनल नेम ट्रोटल बगाड तो स्वागात है सबका हमारे सुलमें जिचका नाम है ट्रोटल बगाड तो बुक इंसाडर सेक्ष्टन में हम पिछले वीडियो में हम बात के थे फोरंसिक मेरीसिन टॉक्सिक लोजी टेक्स्ट्बूक के बार में अगर आप लो बीडियो नहीं टेक़्र हो तो आई बट्न में क्लिक केरी और जाके देख लिची तो इन माइप्रिवास्ट्पीयस वीडियो अगर आप लोग थार्ड्यार में उठ गय हो तो चॉर्चुलेशन्स आज हम बात करेंगे अप्थाल्मोलोजी टेक्सबूक के बारे में तो पहले हम शुरू करते हैं हमारे लेजन्डरी टेक्सबूक जो आल इंडिया अभिलेबल है वो है आपका एके खोराना यह टेक्सबूक बहुत ही सही है ठीक है लुट जो पहले है तो इसी टेक्सबूक में आपको क्या लिखना परेगा थयुरिए में क्या बोलना परेगा भाईभा में आएगा क्या एंट्रश एक्जम में यह सब कुछ उपिलेबल है इस टेक्सबूक में ठीक है इस टेक्स बूक इस भेरी हेलपफूल फोर यूर थिओरी, एक्जाम, भाईबा एक्जाम, एंट्रांस एक्जाम, प्रेक्टिकल एक्जाम उसो, ओके, तो इसी के साथ साथ आजकाल मार्केट में बहुत ज्यादा चल रहा है ये डॉक्टर राज रतना का टेक्स बूक, मेनेम आपका फ्लो चार्ट्स, भाईबा में जो सवाल पूछे जाते हैं ठीके, यह सब कुछ आपका इस थियूरी मेनुवल में एबिलेबल है, ठीके, बहुत ही सही है, बहुत ही आसान है, आप इसको परके थियूरी बहुत अच्छे से पास का जाओगे, भाईबा भी आप अच आपके मर्जी, ठीके, फिर आते हैं आपका मित्तल और आगरवाल का टेक्सबुक, मैंने परा था, थार्ड यह में लाइबरी से लेके, ज्यादा माजा ने हाया, पर आपको अगर अच्छ लगता है, तो यह कितब आप पर सकते हो, ले सकते हो आपके मर्जी, तो यह कितब अगर आप उन स्टुडेंस में हो, जो आपको अप्थलमोलोजी बहुत ही डीटेस में जानना है, बहुत अच्छी तरीके से जानना है, ठीके, दिमप में ठूस ठूस के घुसाना है, कि पूरे अप्थलमोलोजी का ज्यान का भंडा, तो आपके लिए मैं रेकॉमेंड करता ये आपको बहुत ही डीटेस में मिल जाएगा, इसका लेंग उन्गवेश थोरा सा हार्ड है, ठीके? If you want to know details about अप्थलमोलोजी, very very details, then I will recommend you this international textbook, Kansh ki Clinical Ophthalmology here you will find everything in details but the english language is little bit advanced if you are weak in english then this textbook is not for you there is another textbook person's ophthalmology i studied this textbook this is according to me best of the best everything about ophthalmology in this textbook are in very very details अपको अंग्रेजी में थोड़ा सा दिक्कत आता है तो आपके लिए पर्सन का ophthalmology textbook है ठीके इसका अंग्रेजी बहुत ही easy है समझने में कोई दिक्कत नहीं आता है बहुत जदा ही details में दिया हुआ है ठीके आपको परके बहुत मज़ा आएगा मैंने भी परा था मैं जब थाडियर में था मैंने भी इस textbook को परा था बहुत ही मज़ा ठीके तो यह textbook आप खरीच सकते हो पर सकते हो आज के वीडियो में सिफ दो ही textbook का recommendation आपको दे सकता हूँ एक आपका एक के खुराना दूसरा पर्सन ठीके एक है आपका देशी एक है आपका बीदेशी ठीके एक के खुराना is our local Indian textbook and person is international textbook both textbooks are very easy to understand one is very comprehensive short another is very vast and very details okay and a little bit costly अब यह person का textbook थोड़ा सा महेंगा है क्योंकि यह international किताब है ठीके पर आपको यह पर के मज़ा आएगा यह दोनों किताब मैं आपको recommend कर सकता हूँ पर फिर भी मैंने जितने सारे टेक्सबुक के हमें बताया हूँ या आपके library में और भी अगर कुछ textbook available है तो सारे लेके एक जगा बेट जाओ library में select करो कौई कौई कौशा टेक्सबुक आपको अच्छा लगता है यह अच्छा लगता है यह अच्छा लगता है तो आप यह खरीद लो यह अच्छा लगत करके जो पसंद आता है वो किताब आप खरीद लो अगर पैसा नहीं है तो senior से मांग लो ठीके उनके पास भी नहीं है तो library में जाकर परलो नहीं अच्छा लगता है तो mobile में download करके परलो ठीके जितने सारे किताब मैं यहाँ पर दिखाया हूँ वो सब के सब PDF formation में available है download करको download कर लो परलो ठीक है तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे कुछ नया textbook review लेके तब तक के लिए बाई